हरिओम। आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए अभी ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये क्या है, Paint peeling effect इसके ऊपर क्रिएट किया है मैंने। तो देखो भी जैसे ये पेंट क्या है ऐसे पील हुआ है वैसा आपको ये लग रहा है। देखो अभी तो अभी देखो ये जो ऊपर जो लेयर मैंने बना के रखा है, सो अभी इसको क्या है डिलीट करता हूँ मैं। तो देखो अभी एक्चुअली इमेज क्या है ऐसा था, तो इसको क्या है इस तरह आप कैसे बना सकते हो वही मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है अभी मैं इसको क्या है डिलीट कर देता हूँ। अभी इन दोनों को डिलीट किया मैंने, इसको भी डिलीट कर देता हूँ। सो डिलीट करने के बाद अभी क्या है एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके इंपोर्ट में आता हूँ। इंपोर्ट में आने के बाद अभी क्या है, अभी देखो इन थ्री इमेजेस को क्या है सेलेक्ट करता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करके सेलेक्ट किया मैंने। सेलेक्ट करने के बाद अभी क्या है इधर इंपोर्ट करता हूँ। सो अभी इधर क्लिक करता हूँ मैं, तो देखो भी एक इमेज आ गया और एक एक लेता हूँ। सो इसको भी इधर क्लिक कर लेता हूँ। देखो भी ये क्या है इमेज अभी ये कलर में है। देखो भी इसमें क्या है ये पेंट क्या है ऐसे पील हुआ है वैसा आपको ये दिख रहा है। अभी इस इमेज को क्या है इसके साथ सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या है ई एंड सी बोलता हूँ। तो देखो भी ये क्या है ऐसे सेंटर में आ गया। अभी अभी इस इमेज को थोड़ा साइड में लेता हूँ इधर। अभी इसको थोड़ा जूम कर लो आपस। जूम करके जो ऊपर का जो इमेज है इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ इधर बिटमैप में आता हूँ। बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप बोलना है आपको। सो देखो भी ये आ गया। अभी अभी इसमें क्या है रेजोल्यूशन क्या है थ्री हंड्रेड डी पी आई रखा है मैंने। और जो कलर मोड है अभी इसमें क्या है आर जी बी है। तो अभी इसको क्या है का ग्रे स्केल कर लेता हूँ। सो इसको ग्रे स्केल कर लिया मैंने। अभी इसमें क्या है एंटीलाइज एक्टिव है और इसमें क्या है ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड भी एक्टिव है। सो अभी के लिए इसको ऐसे ही ओके बोल देता हूँ। तो देखो भी ये क्या है इमेज है ऐसे ब्लैक एंड व्हाइट हो गया अभी। सो अभी इसको एक बार अंडू कर लेता हूँ। तो इतना होने के बाद अभी आपको क्या करना है इधर ट्रांसपेरेंसी टूल में आता हूँ। ट्रांसपेरेंसी टूल सेलेक्ट करने के बाद अभी इस इमेज को ट्रांसपेरेंसी तो नहीं दूंगा मैं, लेकिन जो अभी देखो इधर क्या है मर्ज मोड करके है, जो ट्रांसपेरेंसी में जो मोड है अभी ये क्या है नॉर्मल है, इसको आप चेंज करके अलग-अलग इफेक्ट आप इधर दे सकते हैं। तो अभी के लिए इसमें क्या करता हूँ इधर क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ इधर हार्ड लाइट करके है इसको क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो देखो भी जैसे ये पेंट क्या है ऐसे पील हुआ है वैसे ये इफेक्ट आपको दिख रहा है, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इस सेम इफेक्ट को मैं क्या करता हूँ अभी इस इमेज पे भी लाता हूँ। तो इसको क्या है और एक एक इधर क्या है कॉपी कर लो आप, लेफ्ट क्लिक से ऐसे ड्रैग करके राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ दिया मैंने, तो ये एक कॉपी बन गया। अभी अभी शिफ्ट के साथ इसको सेलेक्ट करके इसको क्या है ई एंड सी बोल दो आप। तो देखो अभी ऐसे सेंटर में आ गया। तो देखो ये आपको समझ में आ रहा है। इसी तरह क्या है आप कुछ बैकग्राउंड्स के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ एक बॉक्स लेता हूँ ऐसे। सो अभी इसमें क्या है, एक मैश फिल में आता हूँ, इधर क्या है, इधर मैश फिल करके है, इसमें आता हूँ, इसमें क्या है एक थ्री बाई थ्री साइड्स लेता हूँ मैं। सो इतना लेने के बाद अभी इसमें सेलेक्ट करके कुछ शेड्स देता हूँ मैं। सो अभी इसमें क्या है एक ग्रीन दिया, अभी इसमें क्या है एक रेड देता हूँ और इसमें क्या है एक येलो देता हूँ। अभी इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके इसको क्या है एक रेड कलर दिया मैंने। उसी तरह क्या है इस पॉइंट को सिलेक्ट करके येलो देता हूँ और इसमें क्या है ब्लू दिया है मैंने। अभी इसमें क्या है एक येलो देता हूँ। अभी समझो इसको थोड़ा मर्ज करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से इसमें स्टेप्स थोड़ा कम कर लो आप। तो देखो अभी ऐसे शेड है मर्ज हो गया। अभी अभी इसको क्या है, इसको और एक एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके इसके ऊपर आप क्या करो, ऐसे ई एंड सी बोल दो। अभी इसको क्या है शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। जैसे इधर नोट करके आता है तभी क्लिक छोड़ देता हूँ। इधर भी क्या है ऐसे शिफ्ट के साथ ऐसे लेता हूँ। तो देखो भी ऐसा आ गया। देखो भी इसको क्या है इस तरह क्या है इस इफेक्ट को क्या है आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।